नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा बारह का Blower Type Room Heater के Objective Type Question Answer जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, Room Heater का उपयोग किया जाता है। Room Heater का उपयोग क्या करने के लिए किया जाता है? ए इसमें कमरा ठंडा करने के लिए, बी ए इसमें कमरा गर्म करने के लिए, या फिर ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा जो Room Heater होता है उसको बी इसका आंसर होगा, कमरे को गर्म करने के लिए हम Room Heater का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें Room Heater खालिस्तान को खालिस्तान में बदलता है, यानी Room Heater किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है, इसका आंसर हमको देना है। इसमें फर्स्ट है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, सेकंड है इसमें ऊष्मा को विद्युत ऊर्जा में, थर्ड है इसमें विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में, या इनमें से कोई नहीं। तो जो Room Heater होता है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से चलता है, यानी ये विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में यानी हीट में कन्वर्ट करता है। सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें दोस्तों वीडियो को लाइक भी करते रहें। सभी प्रकार के विद्युत तापकों में सभी प्रकार के विद्युत तापकों में ऊष्मा उत्पन्न करने का कार्य विद्युत खालिस्तान द्वारा किया जाता है। जो ऊष्मा उत्पन्न करने का कार्य कौन करता है? धारा करता है, प्रतिरोध करती है, शक्ति करती है, या इनमें से कोई नहीं। तो जो विद्युत तापकों में ऊष्मा उत्पन्न करने का कार्य विद्युत बी इसका आंसर होगा, विद्युत प्रतिरोध द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है इसमें नेक्स्ट है इसमें रूम हीटर कितने प्रकार के होते हैं? रूम हीटर होते हैं दो, तीन, चार या पाँच। तो रूम हीटर होते हैं तीन प्रकार के। बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से रूम हीटर के प्रकार हैं। ए इसमें फ़ैन हीटर, बी इसमें इंफ्रारेड हीटर, सी इसमें ऑयल फील्ड रूम हीटर या डी इसमें उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर आएगा डी, उपरोक्त सभी। ये सभी रूम हीटर के प्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, किसे सिरेमिक हीटर, संवहन कक्ष हीटर और ब्लोअर रूम हीटर के रूप में भी जाना जाता है? Fan heater, infrared heater, oil filled room heater या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा जो फैन हीटर होता है ए, उसको सिरेमिक हीटर, संवहन कक्ष हीटर या ब्लोअर रूम हीटर के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, किस हीटर को halogen quartz radiant room heater के नाम से भी जाना जाता है? Fan heater, infrared heater, oil filled room heater या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा बी, इंफ्रारेड हीटर को हेलोजन क्वार्ट्ज या रेड, रेडियंट रूम हीटर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, बच्चों के लिए कौन सा हीटर सुरक्षित नहीं है? Oil filled room heater, fan heater, infrared heater या इन कोई नहीं। तो इसमें सी आएगा, इंफ्रारेड हीटर बच्चों के लिए सुरक्षित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, किस हीटर को तेल हीटर, ऑयल रेडिएटर्स या कॉलम हीटर के नाम से भी जाना जाता है? Infrared heater, fan heater, oil filled room heater या इनमें से कोई। तो नाम से ही पता चल रहा है इसमें सी ऑप्शन होगा इसका, ऑयल फील्ड रूम हीटर को तेल हीटर, ऑयल रेडिएटर्स या कॉलम हीटर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से ओवरहीट कटआउट के प्रकार नहीं है। निम्नलिखित में से ओवरहीट कटआउट के प्रकार नहीं है। Bimetal cutout, thermal fuse, heat selector या ए और बी दोनों। तो इसका आंसर होगा हीट सेलेक्टर कटआउट के प्रकार नहीं है। सी इसका आंसर होगा। इसके उत्तर में जो डी दिया हुआ है वो गलत है। बाई मेटल कटआउट और थर्मल फ्यूज ओवरहीट कटआउट के प्रकार हैं, दोनों हैं। हीट सेलेक्टर इसमें नहीं है। तो इसका जो दसवीं का जो आंसर दिया हुआ है वो गलत है, इसमें सी आंसर सही है। पोर्टेबल हीटर की रेंज क्या होती है? जो किलोवाट में जो इनकी रेंज होती है वो क्या होती है? 1.5 किलोवाट से लेकर 45 किलोवाट, 1 किलोवाट, 50 किलोवाट या 50 किलोवाट से लेकर 60 किलोवाट। तो जो पोर्टेबल हीटर होते हैं उनकी रेंज ए इसका आंसर होगा 1.5 किलोवाट से लेकर 45 किलोवाट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, यदि हीटर शोर कर रहा है तो क्या दोष हो सकता है? अगर हीटर ज़्यादा शोर कर रहा है तो उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है? खराब रिले, ट्रांसफार्मर में खराबी, ब्लोअर मोटर खराब हो जाना या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी, ये सभी प्रॉब्लम उसमें हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, कौन सा हीटर ऑक्सीजन और नमी को कम नहीं करता है? कौन सा हीटर ऑक्सीजन और नमी को कम नहीं करता है? Fan heater, infrared heater, oil filled room heater या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा C, oil filled room heater. ये ऑक्सीजन और नमी को कम नहीं करता है, बच्चों के लिए भी सुरक्षित है और बड़े रूम को भी आसानी से गर्म कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, सुरक्षा की दृष्टि से Room Heater में आवश्यक रूप से क्या होना चाहिए? सुरक्षा की दृष्टि से Room Heater में आवश्यक रूप से क्या होना चाहिए? Thermostat, timer, trip over switch, cutout या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, Blower type room heater की वोट क्षमता कितनी होती है? जो Blower Type Room Heater होता है वो कितने वोट तक का होता है? सौ वोट, हज़ार वोट, पंद्रह सौ वोट या दो हज़ार वोट? तो सी इसका आंसर होगा, जो रूम हीटर होते हैं वो पंद्रह सौ वोट तक के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, सबसे महंगे महँगा हीटर कौन सा होता है? Fan heater, infrared heater, oil filled room heater या सिरेमिक हीटर? तो इसका सी आंसर होगा, ऑयल फिल्ड रूम हीटर सबसे महँगे होते हैं। नेक्स्ट है इसमें रिक्त स्थानों को भरना। तो रिक्त स्थान में इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, रूम हीटर की वजह से खाली स्थान लगने की घटना की संभावना हो सकती है। तो रूम हीटर की वजह से आग लगने की संभावना की घटना होने की संभावना हो सकती है, तो इसमें आग आएगा। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, Blower Type Room Heater से बच्चों की सुरक्षा का इसमें आएगा खतरा भी रहता है। Blower Type Room Heater जो होते हैं उससे बच्चों की सुरक्षा का खतरा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े रूम के लिए कौन सा हीटर अच्छा होता है? तो बड़े रूम के लिए ऑयल फिल्ड रूम हीटर अच्छा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, रूम हीटर विद्युत ऊर्जा को उष्मा ऊर्जा में बदलता है, तो उष्मा इसमें आएगा, उष्मा ऊर्जा को में बदलता है। नेक्स्ट है इसमें, कमरे के तापमान की जांच करता है, तो थर्मोस्टेट कमरे के तापमान की जांच करता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का topic blower type room heater के Objective Type Question आंसर जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। ऐसे ही वीडियो देखते रहें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, और अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।